राजस्थान पुलिस ने elvish yadav को पकड़ा, फिर क्यों छोड़ दिया? elvish yadav पर नोएडा पुलिस ने दर्ज किया है गैर जमानती धाराओं में मामला। रेव पार्टी करवाने व सांपों की तस्करी करने का है आरोप। सांप का जहर इस्तेमाल करने के मामले में elvish yadav को ढूंढ रही है पुलिस। रेव पार्टी में सांप का जहर इस्तेमाल करने के मामले में नोएडा पुलिस जिस elvish yadav को ढूंढ रही है, उसे राजस्थान की कोटा ग्रामीण पुलिस ने हिरासत में लेने के बाद छोड़ दिया। पुलिस महानिदेशक उमेश मिश्रा ने मामले की पुष्टि करते हुए कहा कि कोटा ग्रामीण पुलिस ने एल्विश को हिरासत में लिया था, लेकिन पूछताछ के बाद छोड़ दिया है। वहीं अब जानकारी आ रही है कि नोएडा पुलिस इस मामले में राजस्थान पुलिस के दावे का खंडन कर रही है। बिग बॉस OTT 2 विजेता elvish yadav को कोटा ग्रामीण पुलिस ने हिरासत में लिया था। पुलिस की नाकेबंदी देखकर एल्विश भाग रहा था। इसी दौरान पुलिस ने पीछा करके उसे पकड़ा। पूछताछ में उसने बताया कि वह elvish yadav है। elvish yadav के खिलाफ शुक्रवार को नोएडा के सेक्टर 49 में मुकदमा दर्ज हुआ था। उस पर जहरीले सांपों की तस्करी करने और गैर कानूनी रूप से रेव पार्टी आयोजित करने का आरोप लगा है। elvish yadav पर आरोप लगे हैं कि उसने सांपों की तस्करी की है, वह इनके जहर का इस्तेमाल करता था। आरोपियों के कब्जे से पुलिस ने 20 मिलीलीटर जहर और 9 जिंदा सांप बरामद किए हैं। सांसद और पशु अधिकार कार्यकर्ता maneka gandhi ने elvish yadav की गिरफ्तारी की मांग की थी। elvish yadav के अलावा अन्य आरोपियों के खिलाफ वन संरक्षण अधिनियम 1972 की विभिन्न धाराओं और IPC की धारा 120B के तहत केस दर्ज किया गया है। रिपोर्ट के मुताबिक इस मामले में जो धाराएं लगाई गई हैं वो गैर जमानती हैं। वहीं इस मामले पर elvish yadav ने सफाई देते हुए कहा कि उन पर लगे सभी आरोप बेबुनियाद हैं। वैसे इस पूरे मामले पर आपकी क्या राय है, कमेंट में जरूर लिखें।